जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मैं ushachoudhary आप सब मन के अपन चैनल छत्तीसgarhivlog में स्वागत करत हूँ। आज मैं आप मन बर लेके आए हूँ वीडियो में घर में किस तरह से धनिया ला उगाए जाथे, कैसे में धनिया हर बहुत अच्छा से होथे। तो आप मन मोर वीडियो में बने रहो और पूरा देखो मोर वीडियो ला, आप मन ला एक एक स्टेप अच्छा से दिखा मैं यहाँ। तो संगवारी हो चलो वीडियो ला शुरू करथन। ओकर से पहले आप मन सबसे मोर रिक्वेस्ट है, मोर चैनल ला लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करहु और कमेंट करके जरूर बताहा संगवारी हो। तो देखो संगवारी हो, सबसे पहले हमन ला धनिया के बीज ला लेना है और ओला दो दो टुकड़ा करना है, यानी कि दरना है। चाहे आप मन कोई भी वजन चीज़ से ओला दर सकत हो। तो यहाँ पे हमन चप्पल जूता के इस्तेमाल करे हन ओला दरे बा। तो इस तरह से पूरा अच्छा से बीज मला दो दो टुकड़ा करके दरना है और ओकर बाद फिर हमन ला आगे की प्रोसेस करना है। सैगो भी लगा सकत है, बाकी दो दो टुकड़ा करके अच्छा होथे। ओकर बाद देखो आप मन ये कैरेट में मैं धनिया ला लगात हूँ। मिट्टी जैसे ज़मीन में मिट्टी नहीं है तो ओकर लिए हमन गमला या तो फिर कोई भी ऐसे डिब्बा चाहे प्लास्टिक जे में भी लगा सकत हन। तो यहाँ हमन कैरेट जो प्लास्टिक अनयूज वाला रही सो में यूज़ करत हन। तो सबसे पहले हमन ला मिट्टी ला बराबर से कर लेना है अच्छा से। पहले तो मिट्टी ला सूखन देना है, ओकर बाद बढ़िया से खोद करके तो ये आप मन देख सकत ह किस तरह से हमन मिट्टी ला अच्छे से करे हन बराबर। ये देख सकत ह आप मन जो भी गोटी वगैरह कचरा है ओला निकाल लेबो और ओकर बाद हमन ला बढ़िया बराबर कर लेना है कैरेट के मिट्टी ला। ओकर बाद एमे हमन ला डालना है धनिया के बीज। तो वो आप मन मोर साथ वीडियो में बने रहो आगे आगे। और किस तरह से हमन यहाँ पे अभी बीज ला डालबो तो ओकर भी एक तरीका होथे बीज ला बोए के। अगर अच्छे से मतलब कि उगाना है तो ओकर लिए पूरा प्रक्रिया, प्रक्रिया ला अच्छे से करना है। तो आप मन देख सकत ह जो हमन की धनिया जेला दर के रखे हन हमन वोला यहाँ पर अभी बोबो। तो ओकर लिए सबसे पहले हमन ला करना का है, जैसे कि जितना बड़े भी आप मन के गमला है जो भी पॉट है वो में मिट्टी ला बढ़िया बराबर फैलाना है। ऐसी जगह में रखना है जहाँ पे सूरज के किरण पड़े यानी कि धूप पड़े। तो धूप पड़े ले का होथे कि जो भी पेड़ पौधा मन रथे वो मन अच्छे से होते और धूप मतलब वो मन के खाना है तो आप मन तो जाना थे हा। तो किस तरह से हमन ला जगह सेलेक्ट करना है वो भी आप मन ला मैं बता दें। तो ये देख सकत हा आप मन धनिया के बीज ला बढ़िया लाइन से बराबर सब तरफ डाल लेना है। आप मन देखा था हाथ में किस तरह से हाथ ला करके वो बीज ला गिराना है। तो यह सही तरीका है बीज ला गिराए के, ताकि सब तरफ बराबर से फैलते धनिया के बीज। और ओकर बाद देखो आप मन पूरा फैला करके बीज ला हमन ला पूरा कैरेट में पूरा फैलाना है। मतलब इतना सारा बीज ला लगाए में का होथे कभी-कभी सारा बीज से पौधा नहीं निकल पाए, ओकर वजह से थोड़ा ज़्यादा लगाना पड़थे। और एकदम कम लगा ले अगर पौधा मन नहीं निकलिस तो फिर बहुत कम हो जाही पौधा, है ना। ओकर लिए हमन ला ज़्यादा बोना है। तो आप मन देख सकत है किस तरह से पूरा बीज ह हमर फैल चुके हैं कैरेट में। ये देखो संगवारी हो, तो संगवारी हो, हमार तरीका से धनिया ला लगाहा आप मन भी, बहुत अच्छा से धनिया होही, बहुत हरा भरा। ओकर बाद सारा बीज ला लगा करके ये देख सकत हा आप मन, एक ठो कोई भी चीज़ जिसमें कि थोड़ा सा गड्ढा हो सके वैसा चीज़ ले लेना है और ओमे लाइन लाइन बनाना है। देखो मिट्टी से, ए सॉरी, मतलब कि कोई भी चीज़ खोदे के बौसला टंगली आप मन के जो भी प्रकार है ओमे से। तो ये देखो आप मन किस तरह से एला लाइन बनाथे। एकर से का होथे, एकर से फ़ायदा ये होथे कि जो हमर धनिया के बीज है ओहा लाइन बनथे, यानी कि एक कतार में लगथे, जो कि छितिर पितिर जो हो जाथे ना उगे के टाइम, वो हर बढ़िया कतार में लगथे। तो ये देख सकत हा आप मन धार के धार एला बनात जाथे और ऐसे धारी के धार पौधा हर भी निकलही। तो ये में तोड़े में भी और कुछ भी जैसे राखड़ वगैरह बाद में यूज़ करना है तो ओकर लिए सुविधा होथे। तो ये हरे बहुत आसान तरीका धनिया उगाए के। तो संगवारी हो, मैं आप मन से आशा करत हूँ कि आप मन भी एला जरूर ट्राई करिहा और बहुत अच्छा से उगही धनिया। और मिट्टी भी ओकर लिए बहुत अच्छा सेलेक्ट करना है, जो कि काला मिट्टी आप मन देख सकत हा, जेमे खाद के प्रयोग करे हन, सिर्फ गोबर खाद के या तो फिर केचुआ खाद के प्रयोग करिहा, जेमे बहुत अच्छा, या तो आप मन कोई भी रासायनिक वगैरह चाहे जैसे भी आप मन यूज़ करत होइहा, वो आप मन के ऊपर डिपेंड करथे। बाकी हमन जो करे हन वो मैं आप मन ला बतात हूँ। तो इस तरह से एला बढ़िया से लाइन बना लेना है, ऊपर नीचे कर लेना है। ओकर बाद बीज ला देखो आप मन दिखत है कि अंदर अंदर घुस चुके है बीज हा, ऊपर ऊपर नहीं दिखत है, है ना। तो ये इस तरह ऐसे तरीका से बीज अंदर जाही और लाइन भी बन गए है धार के धार। ओकर बाद एमे हमन डालबो अभी पानी, ताकि अच्छा से ओमन ला पोषण मिल सके। और ज़्यादा पानी नहीं डालना है, जब तक धनिया के पौधा छोटे रही तब तक। एक बार अभी पानी डाल देबो, गीला कर देबो ओला, और गीला करे के बाद दो तीन दिन तक के ओला सूखा रखना है। ओकर बाद जब पौधा छोटे छोटे निकलना शुरू हो जाही, चार पाँच दिन में निकलना शुरू हो जाही, या तो ज़्यादा होइस तो आठ दिन, आठ दिन में पौधा निकले के शुरू हो जाथे। और पानी डाले के तरीका भी आप मन देख सकत है किस तरह से डालना है, छींटा लगा के, ताकि ज़्यादा पानी डाले ले का होही, गड्ढा हो जाही, या तो बीज ऊपर आ जाही या फिर अंदर घुस जाही, तो ओकर वजह से भी तकलीफ होथे पौधा ला निकले बा। तो आप मन देख सकत हा पानी भी डाले के तरीका, या तो आप मन करा कोई भी जाली वाला होही पानी डाले के तो ओकर भी इस्तेमाल कर सकत हा, है ना, पानी डाले बर, ताकि गड्ढा ना हो। तो आठ दिन में हमर धनिया निकाल के तैयार हो जाही। तो अब कुछ देर के लिए, कुछ दिन के लिए ओला छोड़ देबो वैसे ही। ओकर बाद आगे के प्रोसेस हमर चालू होही, पौधा निकले के शुरू हो जाही। तो संगवारी हो, मैं आप मन ला एक साथ बना के दिखाए हूँ पूरा पूरा बीज ला दरे से लेकर के पौधा उगत तक के वीडियो एक साथ दे हूँ संगवारी हो। और साथ में पूरा पौधा हमर धनिया के बड़े हो गिसे। फाइनल स्टेज जब हमन ला तोड़े के समय आ गिसे तब तक के लिए। तो ये देखा आठ दिन बाद हमर छोटे छोटे निकले रहिस हे, आठ दिन के बाद के दस बारह दिन के, तो इतना अच्छा सुंदर सा निकले है। देख सकत ह जितना बीज हमन लगाए हन ओमे से बहुत हनी भी निकले है। और ओकर बाद फाइनली हमर धनिया हो गए। देखो कितना सुंदर हरा भरा तोड़े के और बहुत अच्छा स्वाद है एमे, खुशबू भी बहुत सुंदर है। घर के धनिया खाए के तो मज़ा ही कुछ अलग है और स्वाद में भी बहुत अच्छा। कोई भी चटनी चाहे आप मन टमाटर के बनाओ, लहसुन के बनाओ या धनिया के बनाओ, हरा चटनी बना सकत हा आप मन, धनिया लहसुन या फिर धनिया मिर्ची या फिर धनिया टमाटर। तो ये हरे संगवारी हमारा अच्छा आसान तरीका धनिया उगाए के, तो आप मन भी जरूर ट्राई करिए। धन्यवाद।